सो example सबसे बेस्ट वे होता है किसी भी कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। तो यहाँ पर हम लोग constructor और destructor का जो कॉन्सेप्ट है उसको अच्छे से समझने के लिए कुछ एग्जाम्पल्स का यूज करते हैं। ये पहला एग्जाम्पल है जिसमें मैंने एक क्लास लिया हुआ है एम्प्लॉई नाम करके, और उस क्लास के अंदर में मैंने यहाँ पर एक constructor लिया है। सेम नेम, तो जो क्लास का नेम सेम होता है और वो constructor का नाम भी सेम होता है, तो दोनों का नाम यहाँ पर सेम है एम्प्लॉई। अब इसको हम कॉल कराएंगे कैसे, जब हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे वैसे ही ये कॉल हो जाएगा। और जैसे ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा यहाँ पर वॉइड मेन के अंदर में, यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियर स्क्रीन मैंने एक पहले डाला हुआ है ताकि पहले का स्क्रीन क्लियर हो जाए और अभी का जो प्रोग्राम है वो आपको दिखे। तो एम्प्लॉई ई करके एक यहाँ पर इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ। जैसे ही ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ, ये ऑब्जेक्ट क्रिएट होने के बाद में यहाँ पर आकर के आईडी का वैल्यू इलेवन हो जाता है और उसके बाद में बाद आगे का जो वर्क होता है वो होता है। आपको सबसे पहले मैं रन करा करके दिखाता हूँ और वो प्रोसेस बाद में आपको समझाता हूँ कैसे होगा। इसे रन कराते हैं, कंपाइल भी इसी में अगर कोई फॉल्स होता है तो यहीं पर शो कर देता है। कंपाइलिंग और रन दोनों का ये कॉम्बिनेशन है। सबसे पहले कंपाइल करेगा फिर लिंक करेगा। और देखिए यहाँ पर सबसे पहले बोलता है इंटर your name, मैंने यहाँ पर ओके अपना नाम डाला और यहाँ पर बोलता है eleven is your I D Kushal, thank you. अब यहाँ पर देखिए ये जो प्रोग्राम है आपको आईडी जनरेट करने के लिए है। नॉर्मल आप कभी भी कहीं पर जाते हो तो कुछ आपको आईडी जनरेट करना होता है, तो उसी तरह से एक ये प्रोग्राम है जिसमें आपको आईडी जनरेट आप कर सकते हो। यहाँ एम्प्लॉई ई जब आप क्रिएट करते हो, जैसे मैंने आपको कहा कि एम्प्लॉई ई जैसे ही आप कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हो तो ये आईडी के अंदर में जो है वो इलेवन वैल्यू आ जाता है। मतलब कि कोई भी constructor सबसे पहले कॉल होता है और उसके अंदर में वैल्यू आ जाता है। यहाँ पर ये वैल्यू आ चुका है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आते हैं। उसके बाद यहाँ पर है वो जो ऑब्जेक्ट क्रिएट किया था हमने ई नाम से, उस ई नाम से हम यहाँ पर ज्वाइनिंग को कॉल करा रहे हैं। मतलब यहाँ पर जो ज्वाइनिंग नाम का कोई ऑब्जेक्ट हो, सॉरी ये फंक्शन होगा वो कॉल हो जाएगा। फंक्शन ये है वॉइड ज्वाइनिंग, यहाँ पर एक फंक्शन है ये कॉल होता है। इसके अंदर में यहाँ पर C out enter your name, मतलब कि आउटपुट यहाँ पर देगा इंटर your name, क्योंकि सी आउट के अंदर में जो भी होता है वो एज it is print हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही यहाँ पर ये शो होता है इंटर your name, और वो एक एंड लाइन है एंड के लिए। एंड के लिए जब एंड लाइन कंप्लीट हो जाता है तो आपको नेक्स्ट यहाँ पर लाइन आता है गेट्स नेम। ये गेट्स जो है वो सीन का काम करता है कैरेक्टर के लिए, इसीलिए हम इस गेट्स का यूज करने से पहले ले लेते हैं स्टूडियो डॉट एच। इसका जो हेडर फाइल है वो स्टूडियो डॉट एच है, standard input output dot H, तो उसे हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं।
जब हम गेट्स नेम कंप्लीट कर लेते हैं तो ये फंक्शन यहाँ कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद नेक्स्ट जो है यहाँ पर आ जाएगा वॉइड मेन के अंदर में और ई डॉट लिस्ट इसे यहाँ पर फिर से कॉल कराएगा। मतलब कि जो हमने यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्रिएट किया था ई, उससे लिस्ट को फिर से ये कॉल करेगा। जब यहाँ पर आएंगे तो वॉइड लिस्ट में आएगा और लिस्ट में यहाँ पर शो करेगा सी आउट I D, मतलब कि I D का जो वैल्यू था हमारा इलेवन, ये इलेवन वाला वैल्यू वो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा। और उसके बाद में ये जो डबल कॉलन के अंदर में सी आउट के अंदर में जो भी होता है वो एज it is print हो जाता है। तो ये एज it is print होगा। उसके बाद ये नेम यहाँ पर प्रिंट होगा। ये नेम जो था हमारा क्या था, ये कैरेक्टर टाइप का है। ये कैरेक्टर टाइप का जो नेम है वो यहाँ पर प्रिंट होगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको बात ये देखना है कि एक एरे का भी हमने यहाँ पर यूज किया हुआ है, कैर नेम, मतलब कि एक एरे है, इसके अंदर में ट्वेंटी बॉक्सेस बने हुए हैं जिसमें हम कुछ भरेंगे वैल्यू और जो बचा रह जाएगा वो नल वैल्यू से भर जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमने एक स्टूडियो मतलब जो हेडर फाइल है उसको लिया हुआ है क्योंकि गेट्स का यूज करना है हमें। यहाँ हम पुट्स का भी यूज कर सकते थे इस नेम को शो करने के लिए। यहाँ पर जो सी आउट है इस जगह में हम लोग पुट्स का भी यूज कर सकते थे। और यहाँ जो लास्ट में हमने लिया हुआ है सी आउट thank you, वो सबसे लास्ट में प्रिंट करेगा ताकि ये सारे फंक्शंस का यूज़ खत्म हो जाए, उसके बाद ये लास्ट में प्रिंट करेगा। चलिए एक बार फिर से आपको मैं इसे रन करा करके दिखाता हूँ कैसे दिखता है ये। रन कराने के लिए आपको कंट्रोल प्लस एफ नाइन डालना होता है, आप यहाँ पर डायरेक्टली कर सकते हो। इंटर your name, okay अभी हम डालते हैं eleven is your I D T S T. हमने अपना चैनल का नाम डाला टी एस टी, वो eleven is your I D मतलब आपका I D का जो है वैल्यू वो बता दिया। ये है एक प्रोग्राम जिसमें आपने देखा कि constructor का यूज कैसे होता है। constructor का यूज सबसे पहले कॉल कराने पर, जैसे ही कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है तो सबसे पहले ये कॉल कराता है और इसके अंदर में जो वैल्यू है वो इनिशियलाइज हो जाता है। मैं आपको दूसरा प्रोग्राम दिखाता हूँ। यहाँ पर एक और प्रोग्राम मैंने बनाया हुआ है जो भी आपको दिखाएगा कि constructor का यूज़ क्या है। चलिए, ये है एक स्टूडेंट नाम का क्लास बना हुआ। इस स्टूडेंट नाम के क्लास में हमने कुछ जो है वैल्यूज़ को लिए हुए हैं, कुछ डिक्लेयर किया हुआ है इंटीजर टाइप एस और उसके अंदर में पब्लिक, और उसके अंदर में हमने एक ऐसा जो constructor है उसका नाम लिया हुआ है क्योंकि same name of class same name of constructor, यहाँ पर स्टूडेंट एक constructor बना हुआ है और उसके अंदर में हम वैल्यू इनिशियलाइज कर रहे हैं। एस का वैल्यू है वन, यहाँ पर इनिशियलाइज हो जाता है। कैसे होगा ये है पूरा प्रोग्राम। वॉइड मेन से शुरू करते हैं। वॉइड मेन में हमने एक स्टूडेंट नाम से हमने यहाँ पर एस वन नाम से हमने यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्रिएट किया और वो ऑब्जेक्ट जैसे ही क्रिएट होता है तो आ जाएगा यहाँ पर स्टूडेंट जो constructor है उसके अंदर में, और एस का वैल्यू कर देगा वन। ठीक है, यहाँ पर ये कॉपी constructor का जो है ये एग्जाम्पल है। कॉपी constructor का एग्जाम्पल क्यों है, आप कैसे पता लगा लोगे? यहाँ पर जो student S two S one जो लिखा हुआ है सेकंड थर्ड लाइन में, और ये यहाँ पर जो लिखा हुआ है स्टूडेंट एम परसेंट आई, मतलब कि ये कॉपी constructor का जो है ये आपका सिंटेक्स है। देखिए यहाँ पर जो सेकंड में होगा student S two S one, मतलब कि एक ऐसा constructor यहाँ पर कॉपी हो जाएगा, मतलब constructor के अंदर में कुछ वैल्यू कॉपी होगा। कैसे होगा? एस वन का जो वैल्यू होगा वो एस टू के अंदर में कॉपी हो जाएगा और ये कॉल कराएगा इस स्टूडेंट को, क्योंकि इसमें हम कुछ पैरामीटर यहाँ से पास कर रहे हैं, तो जो पास करने वाला पैरामीटर है वही वाला constructor यहाँ कॉल होगा। तो ये एक constructor है जिसमें हम कुछ आर्गुमेंट पास कर सकते हैं। यहाँ पर है स्टूडेंट एम परसेंट आई, मतलब कि यहाँ पर भी एक स्टूडेंट एम परसेंट आई का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर भी एक जो है ये ऑब्जेक्ट क्रिएट हो रहा है स्टूडेंट का एम परसेंट आई आई नाम से। ठीक है, तो अंदर में हम लोग कुछ डिक्लेरेशन कर देते हैं इंट इंटीजर टाइप का कुछ भी, और उसके अंदर में I dot S, I dot S का मतलब क्या हुआ, जैसे ही आप कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हो और उस पर डॉट ऑपरेटर लगा करके आप आ, कोई दूसरा फंक्शन का कुछ दूसरा वेरिएबल का नाम लेते हो, तो वो डायरेक्टली कॉल होता है जो नेम ऑफ the function, मतलब एस यहाँ पर है तो एस को ही कॉल करेगा और एस का वैल्यू वन हो जाएगा, मतलब कि ये यहाँ पर I dot S का वैल्यू भी वन हो जाएगा। और वो इनिशलाइज कर रहा है के का वैल्यू, के के अंदर में वही वन आ जा रहा है वैल्यू, और यहाँ पर सी आउट के कर रहा है, मतलब कि यहाँ ये स्टूडेंट जो कॉपी constructor है वो प्रिंट कर रहा है के का वैल्यू, मतलब जो हमने पहले डिक्लेयर किया हुआ था, यहाँ एस एस का वैल्यू वन है तो वन प्रिंट करेगा, एस का वैल्यू टेन है तो टेन प्रिंट करेगा, एस का वैल्यू जितना है उतना प्रिंट करेगा। ये है प्रोग्राम, इसे हम रन करा करके देखते हैं। कॉपी constructor है इसीलिए इसमें आपने देखा होगा कि जो सेम नेम ऑफ क्लास अपने दो बार डिक्लेयर किया हुआ है, तो जो आर्गूमेंट हमने यहाँ पास किया था वही यहाँ पर दिख रहा होगा। यहाँ thank you के बाद टेन यहाँ प्रिंट कर रहा है, इसमें क्लियर स्क्रीन नहीं लगाया हुआ है, इसीलिए ये जो है जो वैल्यू है उसे प्रिंट कर रहा है। Thank you वाला पहले का जो वैल्यू है उसे यहाँ पर इरेज नहीं हुआ है। इसे हम इरेज करने के लिए एक बार वॉइड मेन के अंदर में क्लियर स्क्रीन डाल देते हैं, C L R S C R, और क्लियर स्क्रीन डालने के बाद इसे हम कॉल करा देते हैं। और जैसे ही क्लियर स्क्रीन डालते हैं अभी सिर्फ टेन प्रिंट करेगा, जैसे ये कंपाइलिंग हो रहा है और ये लिंक करेगा, उसके बाद टेन प्रिंट करेगा, ओनली टेन। तो ये है, यहाँ पर आप जो भी वैल्यूज़ को करोगे वो कॉपी हो जाएगा। किस पर कॉपी हो रहा है? ये आई पर कॉपी हो रहा है, और आई पर कॉपी होने के बाद में ये आई का वैल्यू को इनिशियलाइज कर रहा है के में, और के का वैल्यू यहाँ पर ये शो हो रहा है। मतलब और इसमें अगर देखोगे ऑब्जेक्ट में कैसे हो रहा है, तो एस वन का जो वैल्यू है वो एस टू में कॉपी हो रहा है, और वही वैल्यू को हम लोग दूसरे नाम से प्रिंट कर रहे हैं।
अब दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग, ताकि आपको थोड़ा सा और अच्छे से समझ में आ जाए और कुछ वैल्यूज़ को आपको पता चल जाए कैसे आप करोगे इनिशलाइज। जैसे मैंने यहाँ पर सी ओ थ्री करके बनाया हुआ है, इसे भी देख लेते हैं। ये है एक प्रोग्राम जिसके अंदर में मैंने लिया हुआ है क्लास टी एस टी। उसके अंदर में हमने कुछ आ, यहाँ पर एरेज क्रिएट किए हुए हैं, हेडलाइंस करके ट्वेंटी, वेटेज जो है ये हमारा वेरिएबल है उसे हमने यहाँ पर क्रिएट किया हुआ है। पब्लिक टाइप में हमने ये डिक्लेयर किया हुआ है जो constructor है उसे। constructor को आप पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड कहीं पर भी क्रिएट कर सकते हो। तो हमने यहाँ पर टी एस टी को पब्लिकली यहाँ पर जो constructor है उसे किया हुआ है क्रिएट। और यहाँ destructor का भी एक आपको एग्जांपल दिख जाएगा। ये जो है टिल्ड लाइन, ये destructor को शो करता है। destructor बनाने के लिए टिल्ड लाइन यहाँ पर यूज़ करते हैं हम लोग। अब इस प्रोग्राम के अंदर में आप देखिए कि मैंने कुछ ज़्यादा इसमें वैल्यूज़ को इनिशियलाइज नहीं किया है, मैंने यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्ट ज़्यादा कहीं कॉल नहीं कराया है, सिर्फ मैंने एक टी एस टी टी करके एक ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्रिएट किया हुआ है और इसी ऑब्जेक्ट से सारा काम हो जाएगा। कैसे? क्योंकि जब भी हम कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं तो डायरेक्टली कॉल करता है वो एक constructor को। जब constructor कॉल होगा तो स्ट्रिंग कॉपी का यहाँ पर हमने यूज किया हुआ है। आप जब स्ट्रिंग कॉपी को देखोगे तो थोड़ा सा आपको लग रहा होगा कि ये क्या है। मैं आपको बता दूं कि string copy S T R C P Y copy करता है, उसके अंदर में जो लिखा हुआ है, ये जो आर्ग्यूमेंट्स है जो यहाँ पर लिखा हुआ है वो इसमें कॉपी हो जाता है। क्या कॉपी होगा? constructor जो है वो हेडलाइन जो यहाँ पर लिखा हुआ है वेरिएबल, उसके अंदर में हेडलाइन का जो वैल्यू हो जाएगा वो constructor हो जाएगा। जैसे आप गेट्स करते हैं उसी तरह से आप यहाँ पर हेडलाइन के अंदर में constructor का वैल्यू को इंटर कर सकते हैं। और ये है वेटेज, वेटेज यहाँ पर फिफ्टी यहाँ पर इनिशियलाइज हो जाता है। उसके बाद सी आउट दिया हुआ है, here is the topic. आप सी आउट में यहाँ पर डायरेक्टली प्रिंट कर सकते हो ये topic, here is the topic. उसके बाद ये पुट्स है, पुट्स में आप हेडलाइन को जो है इंटर कर सकते हो, मतलब कि जो प्रिंट करना है पुट्स का जो वैल्यू है, हेडलाइन का जो वैल्यू है constructor, उसे आप यहाँ पर डायरेक्टली प्रिंट कर सकते हो। पिछले वीडियो में मैंने गेट्स लिया हुआ था प्रोग्राम का जो है एरेज को एंट्री लेने के लिए, जो कैरेक्टर टाइप है उसे एंट्री लेने के लिए। यहाँ पर मैंने पुट्स लिया हुआ है ताकि मैं उस वैल्यू को आउटपुट दे सकूँ, उस वैल्यू को प्रिंट कर सकूँ। और उस पुट्स और गेट्स के लिए हमें क्या यूज करना होता है header file, string dot sorry stdio dot H. तो स्टूडियो डॉट एच हमने यहाँ पर पुट्स और गेट्स के लिए लिया हुआ है। तो यहाँ पर सिर्फ मैंने यहाँ पुट्स का यूज किया हुआ है और उसका हेडिंग को हम यहाँ पर प्रिंट कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर destructor कब कॉल होता है, इसमें आपको सबसे पहले देखने का मतलब मौका मिल जाएगा। इसमें आपको पता चल जाएगा कि destructor जो है कब कॉल होता है। constructor का कॉल तो आपने देख लिया होगा, लेकिन destructor का कॉल आपने देखा नहीं है। चलिए देख, मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि कैसे होगा। इसे रन करा करके देखते हैं। अभी रन कराने पर क्या होगा कि destructor के अंदर में जो भी हमने लिखा हुआ है वो प्रिंट नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पर scope of the constructor doesn't goes over. देखिए here is the topic constructor, ये अभी यहाँ पर प्रिंट कर रहा है। लेकिन जैसे ही हम लोग इसको यहाँ से एग्जिट करते हैं, इस पेज से हम लोग जैसे एग्जिट करते हैं, वैसे ही destructor अपना आउटपुट यहाँ पर देगा। destructor डिस्ट्रक्ट कर देगा चीज़ों को और यहाँ पर वो अपना आउटपुट देगा। क्या आउटपुट देगा, आप जब नेक्स्ट देखोगे, अगर क्लियर स्क्रीन नहीं करते हो और नेक्स्ट टाइप में आप फिर से आप इसे रन कराओगे, तब आप देखोगे कि ये जो है class over the class over subscribe to the channel T S T, ये प्रिंट हो जाएगा। कैसे होगा, चलिए रन करा करके देखते हैं। ये हो गया है रन, और ये देखिए ये न्यू लाइन जो हो गया है ये अभी का है, और वो ऊपर वाला जो है पहले वो प्रिंट कर चुका था। मतलब जब हमने इसे एंट्री दबाया हुआ था, एंटर दबाया हुआ था, उस पेज से एग्जिट किया था, उस टाइम वो प्रिंट कर चुका था। तो यही था constructor और destructor. इसमें आप पुट्स गेट्स का, स्ट्रिंग कॉपी का, सभी का यूज करके आप कैसे किसी प्रोग्राम को मतलब सक्सेसफुल कर सकते हो। तो आप यहाँ पर जो है न्यू लाइन न्यू चीज़, अब जो स्ट्रिंग कॉपी पुट्स गेट्स जो देख रहे हो, ये आप धीरे धीरे देखते जाओगे नए नए प्रोग्राम्स में, नए नए जो है फंक्शंस, नए नए यहाँ पर जो इनपुट आउटपुट ऑपरेटर्स हैं, उन्हें आप यहाँ पर देख सकते हो।